बिग बोस हाउस एक ऐसा घर जिसमें हर दिन कोई ना कोई शोकिंग बवाल होता ही रहता है अब एक बार फिर ऐसा हुआ बिग बोस 17 में पहली बार मिडवीक एविक्षन हुआ बिग बोस ने घर के कैप्टन और एक्स कैप्टन को नोमिनेशन का अधिकार दिया ऐसे में मुनवर ने अनुराग, ईशा ने आईशा और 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 अभिशेक को नोमिनेट किया इसके बाद बिग बोस ने मिडवीक एविक्षन की घोशना की और घरवालों से अनुराग, आईशा और अभिशेक में से किसी एक को बेघर करने का फैसला लेने के लिए कहा जाददर घरवालों ने अनुराग का नाम लिया, घरवालों के कम वोट्स की वज़ा से अनुराग को घर से बेघर कर दिया गया हाला कि अनुराग के फैंस सोशल मीडिया पर उन्हें खूब सपोर्ट कर रही है अनुराग ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट को शेयर किया जिसमें लिखा हम सब अनुराग को प्यार करते हैं ब्रोसेना और बाबु भाईया पर गर्व है जब वोटिंग से हरा नहीं पाए तो गंदे गेम खेलने लग जाएं अकेला बंदा जो डरा नहीं और इज़त लेकर आया डर से बाहर निकाला वरना ट्रोफी इधर ही होती लेकिन इस बीच अब एक चोकाने वाली ख़वर भी सामने आई जो कैमरे के पीछे की है दरसल बिग बोस फैन पेज के अनुसार घर से बेघर होने के बाद अनुराग दोबाल मेकर्स पर भड़के हुए है अनुराग और बिग बोस की क्रेटिव टीम के बीच जबरदस्त लड़ाई हुई अनुराग ने अपना स्टैंड लिया और एविक्शन को अनफेर बताया इतना ही नहीं फैन पेज के अनुसार अनुराग ने कहा कि वोटों की कमी के आधार पर उन्हें कभी भी एविक्ट नहीं कर पाते अनुराग का कहाना है कि वे घर के अंदर अंत तक रहते तो बाहर टोफी लेकर ही आते हाला कि अनुराग और Big Boss Makers की तरफ से अभी तक इस बारे में कोई official statement सामने नहीं आई Big Boss से evict होने के बाद contestant मीडिया में interview देते हैं लेकिन अनुराग ने interview देने से साफ इंकार कर दिया लेकिन उनकी PR टीम और Makers की creative team के बीच अभी बातचीत चल रही है बिसे आपको ये भी बता दें कि अनुराग के इस eviction को unfair बताया जा रहा है Big Boss OTT 2 winner Elvish Yadav ने भी अब इस पर react कर दिया Elvish ने अपने पुराने tweet को retweet कर लिखा वा Big Boss दरसल Elvish ने अपने पुराने tweet में ये बात पहले ही कह दी थी कि Big Boss किसी ना किसी तरह से अनुराग को शो से बाहर कर देंगे क्योंकि वो जनिता के वोटों के आधार पर तो evict हो ही नहीं सकता इस तरह की और भी वीडियोज के लिए follow और like कीजिए इंस्टा फीड